इटली एक ऐसी जगह है जहां आप अपने छुट्टियों का आनंद ले सकते हैं, इटली मुख्य रूप से एतिहासिक प्रिष्ट पूमी और देश के भोजन के लिए जाना जाता है। खास कर सभी स्वादिष्ट पिज्जा के लिए इटली प्यार करते हैं यदि आप इटली में छुट्टी पर हैं तो आपको वहां मौझूद एतिहासिक स्थानों पर जाना होगा। इटली में कई जगेह देखने और आनंद लेते हैं लेकिन अगले लेक में आप इटली में शीर्ष पांच एतिहासिक स्थानों के बारे में पढ़ रहे होंगे। 1. Florence Cathedral यह जगेह इटली में एक एतिहासिक स्थान है और एक चच भी है यह जगेह सांता मारिया डेल फियर को समर्पित है। यह जगेह बेहद सुंदर वास्तुकला से बना कला का एक अच्छा टुकडा है। यह स्थान 1300 सरसट में बनाया गया था। यहां पर आकर्शन गुंबद है। इसके बाद आप चच के आंतर एक और बाहरी भाग देख सकते हैं। दो, कॉलसियम, रोमन फोरम के पूर्व में स्थित सत्तर है। दी, में निर्मित इटली में एक एतिहासिक स्थान है जो देश में सबसे अधिक एतिहासिक स्थान है। यह समराट वैस्पासियन द्वारा रोमन लोगों के लिए एक उपहार के रूट में बनाया गया था। रोमन फोरम, पल्टाइन हिल और कालीजियम एक ही क्षेतर में बने हैं और एक ही टिकट की आवश्यक्ता होती है। तीन, पांथियन, देवता देवता इटली में एक प्राचीन रोमन मंदिर है। यहे, 118 और 125 में समराट हैड्रिन द्वारा बनाया गया था। जैसा कि आप पैंथियोन में प्रवेश करते हैं वहाँ एक अभिलेक लिखित में लिखा गया है। बास्तुशास्त्र को देखने के लिए पैंथियोन लोगों द्वारा जाना जाता है और दौरा किया है। गुंबद सभी आगंतुकों के लिए आकर्शन का टुकड़ा है। चार, लीनि में से एक है लीनिंग टावर कुछ समय के लिए बंद कर दिया गया था और फिर से जनता के लिए 2001 में फिर से खोल दिया गया था। आपके पास टौवर में यात्रा करने और अध्भुत द्रिश्य देखने के लिए कुल 30 मिनट का समय है। पांच, डोजिस पालस, डौग्स वहां से आप लौग्जिया फॉसकारा की तरफ जा सकते हैं जिसके अंदर खजाने हैं जहां राज्य के खजाने को सनरक्षित किया जाता है।